आज हम बात कर रहे हैं आयोद्या विवात की जो सुनवाई है वो पहुच चुकी है बहुत जल जो है वो इसका फैसला भी आ जाएगा दोनों ही पक्ष जो है जहां कि आ स्था के आधार पर पर योध्य विवात को सुर जाए जा सकता है कि आस्था के विवात पर सुर्ण कोड जो है वो जो है आयोध्य विवात को सुल जाए गा या या बात इसलिए उठ रही है क्यूंकर काफी दिन इस चीज़ को हो गए हैं और हमemi बतादें के 2010 2010 दो हजार 10 में जब अलावात कोर्ट के लगनों में इसने फैसला दिया था, तो उन्होंने भी जा अपना फैसला पे बास्ता इस violation में बाढ़ दि की जो गया ता, बराबर हिस्सें वो बाट दिया गया था जिसमें से एक हिस्सा सुन्नी वखबोट का था दूसरा हिस्सा जो था वो रामलला प्रिजमान का था और तिसरा हिस्सा जो है निर्मोही अखाड़ा का था तो ये तीन जो बराबर हिस्से थे उनको जो है सबूतों के नहीं बलके आस का नहीं है यह मामला धरकुल भी आसता का नहीं यह मामला जो है वह फ़ोत का हैじो पक्ष फ़ोत लाएगा उसको ही जैए मालिखानल मिलेगा है सबुहने बात की थे title suit क्यों title suit मतलब मालिकानह थो मालिखानल और है यह विवाद मालिकानल हक का है किसी भी हास्ता से यह नहीं जुड़ा है इस तरह की जो बाती थी वो दीबक मिश्रा के दौर में हुई थी लेकिन अब आप लोग यह सोच रहे हुए कि अब तो नौ साल बाद यह बात तुबारा कि उड़ी है नौ साल बाद यह इसने उड़ी है क्योंकि मामला अब सुप्रीम कोट में है और सुप्रीम कोट में 36 वे दिन जब सुनवाई चल रही थी तो सुप्रीम कोट के हम आपको बता दे कि सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस जो है रम रंजन जो जी जो है रंजन गोगी जो है वो इसकी अधेश्चता कर रहे है उनके सामने मामला यहाया था हिंदू पक्ष की जो वकील है हिंदू पक्ष जै वर्धनातन ने कहा था कि राम लला से जो जुड़ा मसला है ये मसला जो है वास्ता का है ये मसला जो है वास्ता से जुड़ा हुआ है क्योंकि सालो साल से लोगों की आस्ता ये है कि राम लला का जनम जो है वो यही हुआ था दूसरी बात उन्होंने तक ये रखा था कि AISI रिपोर्ट्स में बताये गया था कि यहां इस्तंब पाए गये हैं यहां पर पिलर्स पाए गये हैं उन्हें पिलर्स पे कमल का निशान मिला है और गंगा नदी के प्रभाव भी इस पर मिला है तो इस से इस जीज का अंदाजा लगाए जा सकता है कि यह जो मामला है यह आस्ता का है और आस्ता के तोर पे जो है उन्होंने जो है इस बात को कहा हलाकर चीफ ज़स्टिस चदर्चूर जो है वो पांच चीफ बैंच के जो जजीज है उसमें चदर्चूर ने कहा था कि हम आपकी आस्ता पर सवाल नहीं उठा रहे हैं बलके हमें स्थबूत चाहिए है कोट को स्थबूत चाहिए वह आस्ता के आधार पर अपने फैसला नह मुसलिय पक्ष के वकील राजीव धवन ने कहा कि एसाई रिपोर्ट में कहीं भी ये बात साबिद नहीं होती ना उन्होंने ये बात कही थी कि यहाँ पर मजजी से पहले मंदिर था एसाई रिपोर्ट में किसी जगा भी है वो जिकर नहीं किया गया आपको बता दें जो 2003 में एसाई की रिपोर्ट की गई थी तो उस पे भी जो हैं वो लोगों ने सवाल उटाए हैं वो आर्टिकल से इसमा हैं जो बहुत बड़ी हिस्टूरियंस हैं उन्होंने इस पर सवाल हमका सब का मानना यह है कि जो 2003 में सर्वेक किया गया था जो उसके माप्देंट थे वो सही नहीं थे और उसमें बहुत सी जो हैं वो खामिया की अब बड़ा सवाल ये उटके आता है कि क्या आस्ता के उपर फैसला आ सकता है क्या आस्ता के आधार पर इस विवाद का मसला सुलजाया जा सकता है क्या फिर सबूत इसमें एहम रोर होंगे तो ये सवाल मैं आपकी निए चौड़ता हूँ आप हमें कमिंट्स बॉक्स में जरूर बताएं क्या सुप्रीम कोड्ड आस्ता के तौर पर आधार पर अपने फैसले को देगा क्या सुप्रीम कोर्ट जो है वो सुबूत के अधार पर देगा क्या चीज जो है इसमें और हो सकती है तो फिर किसी और न्यूस के साथ मैं आपके साथ रहूँगा मौजूद आप बने रहे हैं ता इंडियान इंफोमेटिव स्टुडियो के साथ इस चैनल को लाइक और सर्सक्राइब करना ना भूलें जैहें